नमस्कार, apkaakhbar के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज एक बड़ा राजनीतिक बम फोड़ दिया। दो घोषणाएं आज हुई, दोनों ने विपक्ष को बड़ी मुश्किल में फंसा दिया है। पूरी भारत की राजनीति की दशा और दिशा बदल दी है। दशा तो बदलने में समय लगेगा, लेकिन दिशा तो तुरंत बदल दी। और विपक्ष को समझ में नहीं आ रहा है कि इसका मुकाबला कैसे करेंगे। जो गठबंधन 26 पार्टियों का है, अब 27 या 28 हो गई हैं। जो मुंबई में उनकी बैठक दूसरे दिन की हुई, उसके बाद जो रेजोल्यूशन पास हुए उसमें इसके बारे में कोई चर्चा, कोई जिक्र नहीं था। इससे आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि अभी वो इस पर क्या करें, ये सोच नहीं पाए। तो क्या दो बम फोड़े? एक पहला ये कहा कि वन नेशन वन इलेक्शन, एक देश और एक चुनाव, ये लागू किया जाएगा। और लागू करने के लिए एक कमेटी बना दी है जिसकी अध्यक्षता पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद करेंगे। अभी कमेटी के सदस्यों की घोषणा नहीं हुई है, लेकिन ऐसी खबरें आ रही हैं, सूत्रों के मुताबिक ऐसा पता चल रहा है कि इस कमेटी के सदस्य के रूप में एक भारत के पूर्व न्यायाधीश होंगे, पूर्व मुख्य चुनाव आयुक्त होंगे, पूर्व कैबिनेट सेक्रेटरी होंगे और और दूसरे लोग होंगे। दूसरा बम क्या फोड़ा? उन्होंने कहा कि पाँच दिन का, 18 सितंबर से 22 सितंबर, पाँच दिन का विशेष सत्र संसद का बुलाया गया। अब इसका एजेंडा क्या है ये अभी स्पष्ट नहीं किया गया, लेकिन पाँच दिन का विशेष सत्र आज से पहले कभी नहीं हुआ। मोदी सरकार के कार्यकाल में ये दूसरा विशेष सत्र है। आपको याद होगा कि पहला सत्र बुलाया गया था 2017 जुलाई में, जब जीएसटी पास की गई थी। संयुक्त अधिवेशन था, संसद के सेंट्रल हॉल में वो बैठक हुई थी, आधी रात को वो बैठक हुई थी, जिसका बहुत से विपक्षी दलों ने बायकॉट किया था। अब ये कमेटी बनेगी, जब उसके सदस्य आ जाएंगे तो उसके आगे का मालूम होगा, लेकिन एक देश एक चुनाव, ये थीम जो है, ये सपना प्रधानमंत्री का लंबे समय से है। 2014 के ही चुनाव घोषणा पत्र में भारतीय जनता पार्टी ने कहा था कि वो इस तरह की व्यवस्था बनाएगी जिससे देश में एक साथ चुनाव हो सके, लोकसभा और विधानसभा के। दोनों चुनाव साथ होने के फायदे भी बताए थे कि ये जो पाँच साल तक लगातार हर साल सरकारें चुनावी मोड में रहती हैं, उससे मुक्ति मिलनी चाहिए। एक बात, इसमें सरकार का और राजनीतिक दलों का और उनके उम्मीदवारों का बहुत पैसा खर्च होता है, उसकी बचत होगी। विकास के कार्यों में तेजी आएगी, इसलिए कि कहीं ना कहीं देश के किसी न किसी हिस्से में हर समय जो कोई ना कोई आचार संहिता लागू रहती है कि ये चुनाव हो रहा है, वो चुनाव हो रहा है, तो वो बंद हो जाएगा, एक साथ चुनाव होंगे। और ऐसा नहीं कि ये कोई अजूबा होने जा रहा है।
जो हमारी संवैधानिक व्यवस्था थी उसमें यही व्यवस्था थी। उन्नीस सौ बावन, 1952, 1957, 1962 और 1967, ये चार चुनाव जो है लोकसभा और विधानसभा के साथ साथ हुए थे। कोई दिक्कत नहीं थी, कोई फेडरलिज्म को खतरा नहीं पहुंचा, कोई क्षेत्रीय दलों को खतरा नहीं पहुंचा, कोई कोई जो है छोटी पार्टियों को खतरा नहीं पहुंचा। लेकिन अब इस तरह के मुद्दे उठाए जा रहे हैं, क्यों? क्योंकि ये काम narendramodi कर रहे हैं। तो वो कि कौन क्या कह रहा है, क्यों विरोध कर रहे हैं और क्यों समर्थन जो लोग कर रहे हैं वो उसके पक्ष में क्या तर्क दे रहे हैं, इसकी बात बाद में करूंगा। पहले सरकार इसकी तैयारी किस तरह से कर रही थी। देखिए, मैं एक दो तीन बार बल्कि कह चुका हूं पहले भी कि प्रधानमंत्री narendramodi जो बोलते हैं उन उसको बड़ा ध्यान से सुनना चाहिए। वो आने वाली घटनाओं का संकेत देते रहते हैं। ये हम लोग हैं जो उसको इग्नोर करते हैं, उस समय की तात्कालिक टिप्पणी मानकर उसको जो है आगे बढ़ जाते हैं, लेकिन वो आने वाली घटना का बड़ा संकेत देते हैं। इसकी एक देश एक चुनाव की कोशिश केवल ऐसा नहीं है कि narendramodi के प्रधानमंत्री बनने के बाद शुरू हुई। 1983 में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया यानी भारत का जो निर्वाचन आयोग है, उसने तत्कालीन सरकार, उस समय इंदिरा गांधी सत्ता में थी, प्रधानमंत्री थी, उनकी सरकार को प्रस्ताव दिया था कि हमको फिर से एक देश एक चुनाव यानी लोकसभा विधानसभा चुनाव साथ साथ कराने की जो परिपाटी थी उस पर लौट जाना चाहिए। उस समय की सरकार ने इसको मानने से मना कर दिया। उसके बाद 1999 में जब अटल जी की सरकार थी, उस समय लॉ कमीशन की रिकमेंडेशन आई थी कि एक देश एक चुनाव के मुद्दे पर फिर से सरकार को विचार करना चाहिए, संसद को विचार करना चाहिए। और 2014 में बीजेपी ने अपने चुनाव घोषणा पत्र में तो इसका जिक्र किया ही था। तो 2016 में प्रधानमंत्री narendramodi ने फिर लोगों के सामने ये मुद्दा रखा और कहा कि इस पर चर्चा होनी चाहिए, बहस होनी चाहिए और इसके, इसके बारे में आगे बढ़ने का रास्ता खोजा जाना चाहिए। और उसके अगले साल यानी 2017 में नीति आयोग ने एक वर्किंग पेपर तैयार किया इस पर कि कैसे आगे बढ़ा जा सकता है। उसके बाद 2018 में लॉ कमीशन ने फिर एक रिपोर्ट दी और बताया कि क्या-क्या करना पड़ेगा, क्या कदम उठाने पड़ेंगे, क्या कदम यानी विधायी कार्य क्या करने पड़ेंगे, कानून कैसे बदलना पड़ेगा। लॉ कमीशन ने कहा कि 5 संविधान संशोधन विधेयक पास कराने पड़ेंगे। 2019 में narendramodi फिर से चुनकर आए, उन्होंने उसके बाद एक सर्वदलीय बैठक बुलाई इस पर, लेकिन congress, DMK, TMC, BSP, Samajwadi party और डीएमके ने इस बैठक का बायकॉट किया, वो बैठक में आए ही नहीं। फिर 2022 में उस समय के मुख्य चुनाव आयुक्त सुशील चंद्रा ने कहा कि इलेक्शन कमीशन एक साथ लोकसभा और विधानसभा चुनाव करने के लिए तैयार है। वो सक्षम भी है और तैयार भी है। जब भी कहा जाएगा हमको, तब हम चुनाव एक साथ कराने के लिए तैयार हैं। उन्होंने कहा कि जो करना है अब वो संसद को करना है, जो कानून में बदलाव करना है, संविधान में संशोधन करना है, वो सब संसद का काम है। चुनाव आयोग का काम है कि सरकार जब कहेगी कि दोनों चुनाव साथ होंगे तो उसके बाद फिर हमारा, हमारी भूमिका शुरू होती है। दिसंबर 2022 यानी कुछ महीने पहले की बात है, दिसंबर 2022 में लॉ कमीशन ने सारे स्टेक होल्डर्स की बैठक बुलाई, जिसमें political parties, academicians, experts, election commission के लोग, ब्यूरोक्रेट्स, इन सब की बैठक बुलाई गई और इनसे राय ली गई कि वन नेशन वन इलेक्शन के बारे में उनकी क्या राय, राय है और इस पर कैसे आगे बढ़ा जा सकता है। अब आप देखिए, इतने लंबे समय से सरकार तैयारी कर रही थी, विपक्ष को इसके बारे में कुछ समझ में नहीं आ रहा था। उनको लग रहा था कि ये कोरी भाषणबाजी है, मोदी यूँ ही बोल रहे हैं, कुछ होने वाला नहीं है। लेकिन मोदी कुछ भी यूँ ही नहीं बोलते। जब वो बोलते हैं तो उसके पीछे एक रणनीति होती है, एक, एक राजनीतिक और प्रशासनिक तैयारी होती है। वो एक दिन अचानक कुछ ऐसा नहीं कर देते। वो लगता है कि अचानक कर रहे हैं, सरप्राइज कर रहे हैं, लेकिन उसकी तैयारी के बारे में वो समय-समय पर बताते रहते हैं, संकेत देते रहते हैं। आ, संकेत न ले हम लोग, वो अलग बात है। अब सवाल है कि इस, ये, ये क्यों करना चाहते हैं narendramodi? विपक्ष का आरोप है कि वो जो है पूरे चुनाव को प्रभावित करना चाहते हैं, पूरे चुनाव को जो है वो राष्ट्रीय चुनाव बना देना चाहते हैं। इसमें स्थानीय मुद्दों का महत्व नहीं होगा, क्षेत्रीय दलों का नुकसान होगा, क्षेत्रीय दलों के जो मुद्दे हैं वो दब जाएंगे। जो भी बड़ी पार्टी है, राष्ट्रीय पार्टी है, ज़्यादा संसाधन वाली पार्टी है, उसका वर्चस्व रहेगा, उसको फ़ायदा होगा। यानी कुल मिलाकर मोदी को फ़ायदा होगा, बीजेपी को फ़ायदा होगा, इसलिए ऐसा करना चाहते हैं। सवाल यह है उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ सड़सठ तक किसका फ़ायदा होने वाला था जो संविधान निर्माताओं ने ये व्यवस्था की थी। तो देखिए, इस तरह के राजनीतिक आ-, आ-, आरोप प्रत्यारोप से जो है वो तथ्यात्मक बात छिपाई नहीं जा सकती है। समय की ज़रूरत है कि देश में एक राष्ट्र एक चुनाव की नीति को लागू किया जाए, वो सबके हित में है। क्यों हित में है? इसके कारण देखिए, जब लोकसभा और विधानसभा का चुनाव साथ होता है तो पार्टियों का जो अलग-अलग समय पर खर्च होता है, लोकसभा चुनाव के समय अलग, विधानसभा चुनाव के समय अलग, वो पूल हो जाता है, वो एक ही बार में होता है। उसके अलावा लोकसभा चुनाव के अंतर्गत कई विधानसभा सीटें होती हैं, जैसे Uttar Pradesh की बात करें, एक लोकसभा के, के अंदर जो है पांच विधानसभा की सीटें होती हैं। तो जो लोकसभा का उम्मीदवार है एक पार्टी का, उसके पक्ष में प्रचार करने वाले नीचे पांच और लोग हैं, पांच उम्मीदवार जो विधानसभा के लिए प्रचार कर रहे हैं, लेकिन वो वोट तो पार्टी के नाम पर मांग रहे हैं।
व्यक्ति भी महत्वपूर्ण है, लेकिन वोट पार्टी के नाम पर पड़ रहा है। तो वो खर्चा जो लोकसभा का उम्मीदवार अलग चुनाव होने पर करता, उससे कई गुना कम हो जाएगा जब एक साथ चुनाव होंगे। इसी तरह का फ़ायदा विधानसभा चुनाव में जो उम्मीदवार है उनके लिए है कि राष्ट्रीय नेता जो है पहले की तुलना में ज़्यादा प्रचार करते हैं। लोकसभा का जो उम्मीदवार है वो भी खर्च करता है और प्रचार करता है, पार्टी भी खर्च करती है। और उसका सबसे बड़ा फ़ायदा होता है, दो फ़ायदे, बड़े फ़ायदे। एक, काले धन का इस्तेमाल कम हो जाता है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ ख़त्म हो जाएगा, काले धन का इस्तेमाल की गुंजाइश कम हो जाएगी। दूसरा, विकास कार्यों में जो अवरोध आता है बार बार आचार संहिता लगने से, वो नहीं होगा। सरकार कोई भी हो, किसी भी पार्टी की हो, हर समय अगर उसको चुनावी मोड मोड में रहना पड़ेगा, हर समय चुनाव की तैयारी करना पड़ेगा, तो उसके लिए काम करने के लिए समय कम बचता है। और इसका फ़ायदा कई बार ब्यूरोक्रेट्स भी उठाते हैं, वो भी ढिलाई करते हैं इसकी वजह से, आचार संहिता है इसलिए जो है हाथ पर हाथ धर कर बैठ गए। तो ये सब समस्याएँ ख़त्म हो सकती हैं, लेकिन एक बड़ा सवाल जो विपक्ष उठा रहा है, इससे क्षेत्रीय दलों का नुकसान होगा। इसके लिए उदाहरण देखिए, आरोप अलग बात है, जो ज़मीन पर हो रहा है उसका उदाहरण अलग बात है। कम से कम दो बड़े राज्य ऐसे हैं जिनका चुनाव लोकसभा चुनाव के साथ हो रहा है। उड़ीसा में कम से कम चार पाँच चुनाव हो चुके, चार पाँच चुनाव 2009 से, जहाँ तक मुझे याद आ रहा है, 2009 से लगातार विधानसभा और लोकसभा के चुनाव हो रहे हैं। आंध्र प्रदेश के बंटवारे के बाद आंध्र प्रदेश का विधानसभा और लोकसभा चुनाव साथ साथ होता है। दोनों स्थानों पर राष्ट्रीय पार्टी के लिए लोग अलग वोट करते हैं और क्षेत्रीय पार्टी के लिए यानी प्रदेश के लिए, विधानसभा के लिए अलग वोट करते हैं। तो इससे इससे ये ये दावा जो है वो कहीं ठहरता नहीं कि अगर एक साथ चुनाव होंगे तो जो राष्ट्रीय पार्टी होगी उसी को फ़ायदा होगा, या जो ज़्यादा संसाधन वाली पार्टी होगी, ताकतवर पार्टी होगी, उसी को फ़ायदा होगा। उड़ीसा में लगातार इन 2009 से अब तक लगातार बीजू जनता दल जीतती रही है। आंध्र प्रदेश में जगनमोहन रेड्डी जीते हैं। इसी तरह से पिछला चुनाव जो है 2014 का चुनाव तेलंगाना का भी साथ में हुआ था, तो उसमें टीआरएस की विजय हुई थी। बाद में 2019 से पहले टीआरएस ने पहले चुनाव करा लिया, 2018 में करा लिया। तो ये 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 समस्याएँ जो हैं, ये ये कोई बड़ी समस्या नहीं है, केवल मुद्दा बनाने के लिए मुद्दा है। अब सवाल ये है कि प्रोसीजर क्या होगा। प्रोसीजर ये होगा कि लोकसभा और राज्यसभा दोनों में जो संविधान संशोधन है उसके लिए दो तिहाई बहुमत चाहिए। लोकसभा में तो है बीजेपी का, राज्यसभा में कैसे मैनेज करेगी ये देखने की बात होगी। दो तिहाई बहुमत के लिए जो दो तिहाई बहुमत होता है वो प्रेजेंट एंड वोटिंग का होता है, लेकिन मानकर चलते हैं कि 245 के 245 सदस्य मौजूद होंगे, जो कि होगा नहीं, दो सीटें अभी खाली हैं, वो भरी जा सकती हैं इस बीच में।
245 की राज्यसभा की फुल स्ट्रेंथ में एक सौ तिरसठ, वन सिक्सटी थ्री सीट्स की ज़रूरत होगी दो तिहाई बहुमत के लिए। लेकिन याद रखिए, जीएसटी पर जब जीएसटी का जब प्रस्ताव संविधान संशोधन पास हुआ था तब बीजेपी की के सदस्यों की संख्या राज्यसभा में आज से भी बहुत कम थी। तब भी सरकार ने जो है पार्टियों से बात करके उन, उनको समझाकर ये दो तिहाई बहुमत से संविधान संशोधन विधेयक पास कराया। तो संख्या अभी तक पिछले साढ़े नौ साल में मोदी सरकार के किसी विधेयक के रास्ते में नहीं आई। उसके बाद प्रोसीजर होता है कि कम से कम आधे राज्यों की विधानसभा इस प्रस्ताव को पास करे। तो 28 राज्य हैं, 14 राज्यों की विधानसभा को पास करना जरूरी है। 14 राज्यों में अगर आप जोड़ना शुरू कीजिए कौन-कौन बीजेपी के साथ हो सकते हैं, जहां बीजेपी की सरकार है वहां तो सोचने की बात है नहीं, तो गिनती करें। Uttar Pradesh, उत्तराखंड, गुजरात, महाराष्ट्र, उसके बाद आ जाइए हरियाणा, हरियाणा के बाद असम, त्रिपुरा, मेघालय, मणिपुर, नागालैंड, सिक्किम और मध्य प्रदेश। ये लगभग ये तेरह राज्य होते हैं। इनके अलावा दो राज्य हैं जो समर्थन कर सकते हैं, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। तो पंद्रह राज्य हो जाते हैं। तो ये जो जो रिक्वायरमेंट है कि आधे राज्यों की विधानसभा इस प्रस्ताव को पास करे, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। चैलेंज बीजेपी के लिए है कि राज्यसभा में इस प्रस्ताव को पास कराना। अब सवाल यह है कि क्या सरकार इन पाँच दिनों में का जो सेशन है उसमें ये विधेयक लाने वाली है? सरकार की तैयारी को देखते हुए कहा जा सकता है कि ला सकती है। जो कमेटी बनाई गई है पूर्व राष्ट्रपति की अध्यक्षता में, सवाल यह है कि उसके टर्म्स ऑफ रेफरेंस क्या होते हैं, उसका टाइम फ्रेम क्या होते हैं। अगर 18 सितंबर से पहले उसको उसकी रिपोर्ट आती है तब तो इस सेशन में आएगा, नहीं तो आप समझिए कि कुछ और बड़ा होने वाला है इन पाँच दिनों में। इन पाँच दिनों के सेशन में और क्या हो सकता है, किस तरह के कदम उठा सकती है ये सरकार, क्योंकि ये पाँच दिनों का सेशन किसी ओकेजन को, किसी अवसर को सेलिब्रेट करने के लिए नहीं है। इससे पहले जो विशेष सत्र बुलाए गए हैं वो ज़्यादातर ऐसे ही हुए हैं। आज़ादी के 25 साल पर हुआ, आज़ादी के 50 साल पर हुआ, फिर भारत छोड़ो आंदोलन के 50 साल पूरे होने पर हुआ। तो इस तरह के जो है विशेष सत्र बुलाए जाते रहे और जीएसटी का मैंने जिक्र किया ही। लेकिन पाँच दिन के लिए विशेष सत्र बुलाना ये अपने आप में बड़ी घोषणा है और इस दौरान क्या होगा किसी को पता नहीं है। जब तक एजेंडा नहीं आता तब तक पता नहीं चलेगा कि दरअसल क्या प्रस्ताव आने वाला है।
एक अनुमान ये है कि शायद यू यूसीसी यानी यूनिफॉर्म सिविल कोड नहीं आएगा, क्योंकि लॉ कमीशन के पास 80 लाख से ज़्यादा सुझाव आए हैं। उनको प्रोसेस करना, उसके बाद उसकी रिपोर्ट बनाना, रिपोर्ट सबमिट करना, इस सब में समय लगेगा। क्या लॉ कमीशन इतनी जल्दी ये सब कर पाएगा, ये भी एक सवाल है। लेकिन ये आप मानकर चलिए कि इन पाँच दिनों के सत्र में कुछ बड़ी घोषणाएं या कुछ बड़े कानून बनने जा रहे हैं या कुछ बड़े कानून जो पहले बने हुए हैं वो ख़त्म हो सकते हैं। ये सब क्या हो सकता है इसके बारे में बात करेंगे अगले वीडियो में, तब तक इंतज़ार कीजिए। तो इस अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।